नमस्कार, युवाओं में प्रभाव हमारे निष्पक्ष डिजिटल प्लेटफॉर्म Dainik Sathi में आपका स्वागत है। हरियाणा रोडवेज की बस में गहनों से भरा बैग चोरी, रेवाड़ी से सवार हुई थी महिला, छह लाख के आभूषणों पर चंद मिनटों में हाथ साफ। अब खबर विस्तार से। हरियाणा के रेवाड़ी में रोडवेज बस में सवार एक महिला के लाखों रुपए के गहने चोरी हो गए। महिला रेवाड़ी से दिल्ली पति के पास जा रही थी। दिल्ली पहुंचते ही ट्रॉली बैग में रखा गहनों से भरा छोटा बैग नहीं मिला। उसने तुरंत पति को सूचना दी। सूचना के बाद वापस दोनों रेवाड़ी पहुंचे और सिटी थाना में केस दर्ज कराया। जानकारी के अनुसार महेंद्रगढ़ जिले के गांव सुरजनवास निवासी सुनीता देवी के पति बाबूलाल दिल्ली पुलिस में तैनात हैं। बुधवार को सुनीता अपने पति के पास दिल्ली जाने के लिए रेवाड़ी बस स्टैंड पहुंची थी। यहां से तेरह नंबर बूथ से वह दिल्ली जाने वाली बस में सवार हुई थी। उसके पास एक बड़ा ट्रॉली बैग था। इस बीच उसकी साथ वाली सीट पर 30 साल का एक लड़का आकर बैठ गया और पैरों में बैग अड़ने की बात कहकर बैग को थोड़ा पीछे कर दिया। इसी दौरान एक अन्य महिला यात्री के बस में सवार होने पर शातिर चोर सीट से खड़ा हो गया। इस बीच कुछ मिनटों के भीतर ही चोर ने ट्रॉली के अंदर रखा गहनों से छोटा बैग चोरी कर लिया। सुनीता जैसे ही दिल्ली पहुंची तो उसने ट्रॉली बैग चेक किया, उसमें रखा गहनों से भरा बैग नहीं मिला। बैग में करीब तेरह तोला सोना, कागजात व छह हजार रुपये कैश थे। सुनीता के अनुसार चोरी हुई गहनों में तीन जोड़ी सोने की बाली, एक सोने की चेन, एक सोने का हार, दो सोने के कड़े, दो सोने की अंगूठी और तीन जोड़ी सोने की झुमकी थी। चोरी हुए सामान की तलाश करते हुए सुनीता और उसके पति बाबूलाल रेवाड़ी बस स्टैंड पहुंचे, लेकिन तब तक कुछ नहीं मिला। उस बस की भी जांच की गई जिसमें सुनीता सवार हुई थी। उसके बाद शहर थाना के अधीन थाने वाली बस स्टैंड चौकी में शिकायत दर्ज कराई गई। पुलिस ने चोरी का केस दर्ज कर मामले में कार्रवाई शुरू कर दी है।